दोस्तों, are you eligible for the RBI Grade B examination? आप में से काफ़ी सारे बच्चे यस, कुछ बच्चे नो, या फिर कुछ बच्चे मे बी वाली कंडीशन में रहेंगे। सो, इसी को लेकर आज पूरी तरह से क्लेरिफिकेशन हो जाएगा आपका कि आप RBI Grade B examination के लिए एलिजिबल हैं या फिर नहीं है। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा ताकि जो भी अपकमिंग क्लासेस हो, वीडियोस हो, उनके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। और किसी भी एग्जामिनेशन के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके मोबाइल फोन में Adda247 का जो एप्लीकेशन ऐप है ये होना चाहिए। इस एप्लीकेशन ऐप पर दोस्तों काफ़ी सारा फ्री कंटेंट मिलता है आपकी प्रिपरेशन के लिए। और अगर आप Adda247 पर किसी भी पेड बैच में एडमिशन लेते हैं तो इस रेफरल कोड का अगर यूज़ करते हैं जो कि वाई सेवन वन जीरो है, वाई सात सौ दस है, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिलेगा। दोस्तों आगे बढ़ते हैं। RBI Grade B no doubt की बैंकिंग सेक्टर का सबसे बड़ा एग्जामिनेशन है। और दोस्तों इसके अंदर सैलरी, पर्क्स, अलाउंसेस, आपकी जो पोस्टिंग्स सब बेहतर है। जितना बड़ा एग्जामिनेशन उतनी कठिन परीक्षा। और दोस्तों आ, हमेशा एक बात ध्यान रखा करो कि आप किसी भी चीज़ के लिए अगर प्रिपरेशन कर रहे हो, किसी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, तो सबसे पहले हमें ये जानना बहुत ज़रूरी होता है कि हम उस एग्जामिनेशन के लिए एलिजिबल भी हैं या फिर नहीं है। क्योंकि अगर बाद में आपको पता चला, एग्जामिनेशन के टाइम पर आपको पता चलता है कि मैं तो इसके लिए एलिजिबल ही नहीं हूँ, तो बड़ा पछतावा होता है एक तरह से। तो इसलिए पहले पता कर लो कि आप एलिजिबल हो या फिर नहीं हो। तो RBI Grade B examination की बात कर ले तो उसी के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर आज का सेशन रहने वाला है दोस्तों आपका। ओके, तो सबसे पहली बात तो अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में सबसे पहली बात आती है अगर इसमें तो नेशनलिटी, जो कि इंडियन होना चाहिए, पहली बात। अब आती है एज लिमिट को लेकर। सो दोस्तों एज लिमिट की बात कर लें तो लोअर एज लिमिट मतलब मिनिमम आप लोग की एज 21 साल की होना चाहिए, और अगर अधिकतम आयु की अगर बात कर लें तो वो आपकी 30 साल की होना चाहिए। Lower age limit 21 and the upper age limit 30 years. इस बीच में अगर है तो आप एलिजिबल हैं इस एग्जामिनेशन के लिए। लेकिन अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको एज रिलैक्सेशन भी मिले, मिलेगा इसके अंदर। सो, दोस्तों देखिए, अगर आप लोग S C S T category से बिलोंग करते हैं तो आपको फाइव इयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलता है। वहीं अगर आप लोग ओबीसी कैटेगरी वाले हैं तो तीन साल का, फिजिकली हैंडीकैप्ड है टेन ईयर्स का, फिजिकली हैंडीकैप्ड है और ओबीसी कैटेगरी में है तो थर्टीन ईयर्स, फिजिकली हैंडीकैप्ड और एस सी कैटेगरी में आते हैं तो आपको फिफ्टीन ईयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलता है। तो एज को लेकर I think पूरी क्लैरिटी है। अब दोस्तों जो नेक्स्ट पार्ट आता है वो आपका है एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर। सो दोस्तों बहुत सिंपल है कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर बात कर लें तो आपने किसी भी फील्ड में एजुकेशन, मतलब किसी भी फील्ड में आपने ग्रेजुएशन कर रखा है, किसी भी फील्ड में, है ना। यहाँ पर कोई स्पेसिफिक फील्ड रिक्वायर्ड नहीं है, बस आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, और वो भी कितना, मिनिमम सिक्सटी परसेंटेज, है ना, मिनिमम सिक्सटी परसेंट रिक्वायर्ड है, राइट। और अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, S C S T P W D candidates हैं, अगर S C S T P W D candidates अगर आप हैं तो आपको फिफ्टी ईयर्स का फिफ्टी परसेंट आपके मार्क्स होना चाहिए ग्रेजुएशन में, राइट। उसके साथ साथ अगर बात कर ले कि अगर आपने मान लीजिए कि ग्रेजुएशन आपने किया और ग्रेजुएशन करने के बाद में आपके सिक्सटी परसेंट नहीं बन पाए, कुछ कम बन पाए, और आपने फिर पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया, तो पोस्ट ग्रेजुएशन अगर आपने कर लिया और पोस्ट ग्रेजुएशन में अगर आपने fifty percent, fifty five percent है आपके मार्क्स, तो आप इस एग्जामिनेशन में एलिजिबल हो जाएंगे। कि मान लीजिए यहाँ पर मिनिमम ग्रेजुएशन में सिक्सटी परसेंट था लेकिन आपके फिफ्टी फाइव ही बने वहाँ पे या फिर फिफ्टी नाइन बने, तो आपने अगर पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया और वहाँ पर आप फिफ्टी फाइव परसेंट से पास हो गए तो आप RBI Grade B के लिए एलिजिबल होंगे। और अदर जो कैटेगरी से बिलोंग करते हैं बच्चे, जैसे S C S T P W D candidate से, उनके लिए तो बस पोस्ट ग्रेजुएशन पास करना ही सफिशिएंट है। अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन पास कर लिया तब भी आप इस एग्जाम के लिए एलिजिबल होंगे। डन है। तो ग्रेजुएशन होना चाहिए, मिनिमम सिक्सटी परसेंट रिक्वायर्ड है। अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं तो पचास परसेंट रिक्वायर्ड है S C S T P W D candidates के लिए। और बात कर लें अगर पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो फिफ्टी फाइव परसेंट है जनरल कैंडिडेट्स और ओबीसी के लिए। और अगर आप S C S T P W D candidates हैं तो कोई परसेंटेज रिक्वायर्ड नहीं, बस आपने पास कर रखा हो, दैट्स इट। तो दोस्तों ये हो गया आपका एजुकेशन को लेकर। बात करते हैं दोस्तों अगले वाली बात की, जो कि है नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स की। तो आपके मैक्सिमम छः अटेम्प्ट्स हैं, आप छः अटेम्प्ट्स कर सकते हैं जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स। लेकिन S C S T, OBC और पीडब्ल्यूडी इनके लिए कोई लिमिटेशन नहीं है, आप कितनी भी बार इसमें अपेयर्ड हो सकते हो, राइट। कुछ कुछ क्वेश्चंस ये भी रहते हैं बच्चों के कि sir are final year students are eligible. तो दोस्तों अगर फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं तो आप इस एग्जाम में एलिजिबल नहीं होंगे क्योंकि परसेंटेज रिक्वायर्ड है वहाँ पे, है ना। तो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स इस एग्जामिनेशन में अपेयर्ड नहीं कर सकते, पहली बात। उसके अलावा डिस्टेंस एजुकेशन में हाँ वैलिड है। उसके अलावा post graduation necessary, post graduation की रिक्वायरमेंट नहीं है। पोस्ट ग्रेजुएशन उन बच्चों के लिए रहेगा कि जिनके ग्रेजुएशन में कम मार्क्स थे, है ना। अब मान लो ग्रेजुएशन के अंदर सिक्सटी परसेंट मिनिमम चाहिए लेकिन आपके कम है वहाँ पे, तो आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया, वहाँ पर फिफ्टी फाइव परसेंट लेके आ गए तो आप एलिजिबल हो जाएंगे उसके अंदर। तो ये कोई मतलब नेसेसरी नहीं है, है ना। उसके अलावा मार्क्स की अगर बात करें दोस्तों तो सारे सेमेस्टर के एग्रीगेट ही इसमें काउंट होते हैं। क्लियर है? तो आई होप कि ये चीज़ें आपको क्लियर होगी। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करते, इतना ही रखते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर। दोस्तों लास्ट थिंग सिर्फ इतनी सी कि अगर आप में से कोई बच्चा RBI Grade B के लिए प्रिपेयर करने वाला है तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन बन सकता है बैंक महापेक प्लस। इस बैंक महापेक प्लस के अंदर RBI, सेबी, नाबार्ड के साथ साथ बैंकिंग के जितने एग्जामिनेशंस होते हैं, S B I P O, I B P S P O, उन सभी एग्जामिनेशंस भी इसमें इंक्लूडेड है। Live class, video courses, test series, और इतनी कम प्राइस में ये पहली बार हो रहा है Adda247 पर, इसके पहले कभी नहीं हुआ है इतना कि इतनी कम प्राइस पे आपको बैंक महापेक प्लस दिया जाए, क्योंकि इसमें live class, test series, video courses सब कुछ है, है ना। Phase one interview, phase two सबकी प्रिपरेशन आपकी इसके अंदर कराई जाएगी। तो जो भी बच्चे इंटरेस्टेड है आप बिल्कुल इसमें एनरोल कर लीजिएगा by using simple referral code Y seven one zero, है ना। बैंक महापेक प्लस दोस्तों ये रहा इस तरह का, काफ़ी बेहतर है आपके लिए। तो इस रेफरल कोड का यूज़ करके आप इसमें एनरोलमेंट बिल्कुल कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं फिर एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में किसी अगली में। चलिए तो आज के लिए इतने रखते हैं। So thank you so much for joining this session and bye bye, take care, thank you.